जीवन में आगे बरना जाते हैं, तो अपने जीवन में से जैलिसी, दूसरों को नीचा दिखाना, पीठ के पीशे दूसरों की खराब बातें करना, सुवार्त में सिर्फ अपना ही सोचना, इन सम चीजों को छोड़ दीजिए। नमस्कार दोस्तों, जैमातादी, दोस्तों, अस्ट्रालोजी में जैसे सब कुछ हम ग्रहों के अधीन मानते हैं, एं स्पिर्चुरिजम में हम सब कुछ सेवन चक्रा के अधीन मानते हैं, हमारे अंतर में जो विचार होते हैं, जो हमारी सोच होती है, जो हम अपने सब कॉंशिस माइंड में जाने में अन जाने में चलता रहता, सोचते रहते हैं, जो अलग अलग चक्राज की हमारी इस्तिती होती है, वो ही आगे हमारा अब्बा मंडल होता है, जिसको हम औरा कहते हैं, आप देखें, किसी व्यक्ति के पास आप बैठते हो, तो आपको बहुत अच्छा लगता है, आप जानते भी नहीं हो उसको, कभी कभी किसी को बहुत अच्छी तरह जानते हो, उसके पास बैठते हो, इरिटेशन होने लगती है, पहला चक्र, हमारा मूला धार चक्रा, रीड की हड़ी के बिलकुल शुरुवात में, दूसरा चक्रा, काम चक्रा, नाबी से नीचे, तीसरा चक्रा, नाबी चक्रा, चोट्रा रिद्या चक्रा, पांच्वां कंट चक्रा, शिक्स आग्या चक्रा, और सेवंथ सस्ल दलकुम्रा चक्रा, जैसे जैसे दोस्तों हम ध्यान करते हैं, मंतर जाप करते हैं, साध्रा करते हैं, तो हमारे चक्रा की शक्ती बढ़ने लगती है, हमारे चक्राज एक्टिव होने लगते हैं, तो जैसे हमारे फ्रंट पे चक्राज हैं, इसी तरह से हमारी बैक पे भी चक्राज हैं, जैसे जैसे आप अपने विचारों को ठीक कर लेते हो अपने धॉट्स को ठीक कर लेते हो तो दीरे दीरे आपके संकलों पूरे होने लगते हैं चोटे-चोटे संकलों पूरे होते हैं तो आद्वी वही साधना में रुक जाता है वो सोचता है मुझे बहुत रिद्धी तो बात खराब हो जाती है तो आपके दिन्यावी रूप से आप पूरे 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 काबल होने चाहिए आपको उस चीज के अनालोज होना चाहिए और साधना में भी आपके उपर गुरु कृपा होनी चाहिए तब फिर आप वशेश व्यक्ति बनते हैं तब आप आम लोग आप वशेश ही हो जैसे जैसे आपकी सोच बड़ी होती जाती है तैसे तैसे बहगवान परमात्मा एश्वर आपके इश्ट आपको बड़ा व्यक्ति बनाते जाते हैं ध्यान की लगभग वग्यान बहरतंतर के मताबिक 118 विदियां हैं 118 के भी आगे छोटे-छोटे भाग हैं मंतर जाप, जाप से ध्यान, ध्यान से समध्धी जब आपकी ऐसी वस्ता आ जाती है तो आप एक दूसरे व्यक्ति हो जाते हैं तो आप जीवन में आगे निकलना चाहते हैं जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं तो अपने जीवन में से जैलिसी, दूसरों को नीचा दखाना, पीठ के पिशे दूसरों की खराब बातें करना सुवार्त में सिर्फ अपना ही सोचना इन सब चीज़ों को छोड़ दीजिए और सिंपल ढंग बता रहा हूँ रात को सोने से पहले रोज देखें पांच मिन्ट दस मिन्ट सोचके का आज मैंने कौन सी गलती किया आज मैंने किसी के बारे कौन सा बुरा विवार किया किसी के साथ मन से भी प्रेक्टिकली नहीं मन से भी तो आप एक दिन ऐसा आएगा तो आपके पास आपको लगे का आज तो मेरे से कोई गलती नहीं होई और जब दूसरे दिन गलती होने लगेगी तो आपको थोड़ी खेना आएगी नहीं, ऐसा नहीं करना है उसके बाद दोस्तों फिर जब आप ध्यान करते हो फिर आप जब अपना संकल्प ध्यान करते हो तो फिर आपको संकल्प में सक्सेस मिलती है आपको कामजाबी मिलती है लबगवान करे, आपको कामजाबी मेरे, आप सक्सेस हो, आप सफलो, नमस्कार.